मिशन 2024 को लेकर सभी राजनीतिक दलों ने तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। इसी कड़ी में सूबे के मुखिया मुख्यमंत्री मनोहर लाल द्वारा भी लगातार बैक टू बैक अधिकारियों के साथ, मंत्रियों के साथ रिव्यू मीटिंग्स की जा रही हैं। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सूबे के शहरी स्थानीय निकाय मंत्री डॉक्टर कमल गुप्ता। सर, कल मुख्यमंत्री मनोहर लाल के साथ मीटिंग हुई थी 2023-24 के बजट इम्प्लीकेशन को लेकर। आपके विभाग के अंदर क्या कुछ रहा उस मीटिंग में?
देखिए, ये उनकी तीसरी मीटिंग थी जो बजट किया और ये एक किस्म से उनका रिव्यू था और उनका मानना ये था कि बजट तो पेश हो गया और बजट में जो अलग अलग महकमों की चीज़ें हैं वो इम्प्लीमेंट करने के लिए टाइमलाइन क्या हो, तो हर महकमे से माननीय मुख्यमंत्री जी ने इस बात की चर्चा की कि जो हमने बजट में घोषणा की है वो कितनी जल्दी लागू हो और कब तक हो जाएगी। तो इस तरह का हर डिपार्टमेंट का उन्होंने जायज़ा लिया और इस तरह से कल ये तीसरी मीटिंग थी तो हम लोग भी थे, हमारा महकमा भी कल था, तो उसकी चर्चा भी हुई।
परिवार पहचान पत्र सर काफ़ी सुर्खियों में रहता है। विपक्ष जो है वो परिवार पहचान पत्र को अलग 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 संज्ञाएँ जो है वो देता रहता है।
प्रॉपर्टी आईडी भी रहता है।
कब तक ये जो तमाम परेशानियों का सामना जो प्रदेशवासियों को करना पड़ रहा है, कब तक इसका निपटारा हो जाएगा? क्या जो एक समय रहते इसका निपटारा?
देखिए, फिर फिर वही फिर वही बात, ये सब चीज़ें ऑन गोइंग रहती हैं। परिवार पहचान पत्र हमने बनाया, परिवार की कितनी आय है, छः महीने के बाद उसकी आय एक लाख अस्सी हज़ार से ज़्यादा हो गई, वो बीपीएल से निकल जाएगा, किसी की कम हो गई वो आ जाएगा। ये प्रोसेस लाइफ लॉन्ग चलती रहेगी। हमने ये जो ये जो बीपीएल है इस मंशा से नहीं बनाया कि हम इन लोगों को बढ़ाएँ। हमारी जो कोशिश है वो ये है कि इन लोगों को हम सपोर्ट करके बीपीएल से बाहर निकालें। तो जो इसकी टाइमलाइन तो कोई हो नहीं सकती है, लेकिन मैं ये मानता हूँ कि कुछ गलतियाँ, कुछ रिकॉर्डिंग में बहत्तर लाख परिवार पहचान पत्र बने हैं, बयालीस लाख सत्तर हज़ार शहरी जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो उनकी आईडी बनी है। तो इतने बड़े आंकड़े में, और ये पूरे हिंदुस्तान में haryana पहला स्टेट है जिसने ये काम किया है।
है अवैध कॉलोनियों को लीगल करने की बात हो या फिर अन्य घोषणाएँ हो आपके विभाग को लेकर, कितने समयबद्ध तरीके से तमाम चीज़ों को लेकर क्या क्राइटेरिया जो है वो तय किया गया, टाइमलाइन क्या रहने वाली है तमाम चीज़ों को लेकर?
मैं बताता हूँ, जैसे स्वामित्व योजना है। अब स्वामित्व योजना तो हमने घोषणा कर दी कि हम जो 20 साल से ज़्यादा जिनके पास हमारी दुकानें हैं उनको हम स्वामित्व योजना यानी कि उनको हम मालिकाना हक देंगे। अब वो अप्लाई करेंगे और हम उनको एग्जामिन करेंगे और एग्जामिन करते ही जैसे ही हमें लगेगा कि इसकी सब फॉर्मेलिटीज़ पूरी हैं, हम उनको डिक्लेयर करते जाएँगे, हम उनको मालिकाना हक देते जाएँगे।
ऐसे ही अप्रूव्ड अनअप्रूव्ड कॉलोनियाँ हैं। हमने कहा कि हम कॉलोनियों को अप्रूव करेंगे। हमारे पास लगभग 2000 कॉलोनियाँ आई, उसमें से लगभग 1100-1200 यूएलबी की थी। तो अब उनमें भी जिस तरह से नगर परिषद ने, नगर निगम ने, रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशंस ने, उन्होंने जैसे जैसे अप्लाई किया, उन्होंने रेजुलेशन किया, फिर हमने उनको देखा कि किस कॉलोनी में पहले तो हमारी जो नियम था, एक्ट था, उसमें 25 परसेंट फिफ्टी परसेंट कंस्ट्रक्शंस की बात थी, 75 परसेंट कंस्ट्रक्शंस की बात थी, वो हमने सभी जो इनिबिशंस थी उनको हटा दिया। तो उसके बाद फिर हमने कहा कि आ, कम से कम छः मीटर की सड़क होनी चाहिए, फिर उसमें हमने थोड़ी और रिलैक्स किया, थ्री मीटर की होनी चाहिए। तो इस तरह से हमने 190 कॉलोनियों को अप्रूव किया।
तो ये थे हमारे साथ शहरी स्थानीय निकाय मंत्री डॉक्टर कमल गुप्ता, जिन्होंने बड़ी ही बेबाकी के साथ हर मुद्दे पर अपनी राय रखी। चंडीगढ़ से कैमरा पर्सन रिंकू मेहरा के साथ रवि चंदेल, SuryaSamachar.